नमस्ते दोस्तो मैं हूँ सागर और मैं स्वागत करता हूँ आपको मेरे इस यूटूब सेनल पर जिसका नाम है आत्म निर्वर भारत मैं अपना जो बिजनेस को है उसको एक स्टेप आगे ले जाने के लिए थोड़ा सा महनत कर रहा था कोशिस कर रहा था एक बहुत ही बनिया और अच्छा हैचरी की मुझे तलास थी तो दोस्तो मेरा काम था वो पूरा हो गया है दोस्तो अब मैं कॉंटिन्यू वीडियो लाऊंगा और दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेनिफिट्स बताऊंगा जो आपके लिए काफ फाइदा दिलाएगा तो दोस्तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह हैचरी है और इस हैचरी में अभी अपना अंडा सेट हो रहा है दोस्तो और आप देख सकते हैं यह अंडा जो है यहाँ पे सेट हो रहा है मसीन में और दोस्त जो मेरे साथ भाई जुड़े हुए हैं, जिनका farming मेरे साथ है, मैं जिसके देखरेक में, जो मेरे farming करते हैं, तो उनके अंडे मैं hatchery में आप डाल रहा हूं और बहुत ही बढ़िया quality का अंडा भी है, जो चूजा मैं आपको दूँगा, वो एकदम best quality का चूजा रहेगा। दोस्तों चाहे वो इंडियर रनर का हो, वाइट टैकिंग का हो, या फिर खांकी कैम्बेल का हो, तो दोस्तों मैं तीनों का ही डक्स में आपको चूजा प्रवाइट करूँगा, और आपको बेनिफिट ये होगा दोस्तों कि जो रेट में मैं आपको दूँगा, आज तक मैं गैरंटी लेता हो, दोस्तों कि कोई भी हैचरी वाला आपको एतना अच्छा रेट में, इतना कम रेट में आपको इतनी अच्छी क्वाइलिटी का चूजा नहीं देगा, क्योंकि दोस्तों मैं बहुत ही कम मार्जिन में काम करता हूं, और क्वाइलिटी के साथ मैं कोई अप्रमाज नहीं करता हूं तो दोस्तों अगर आपको एक number चूझे का अगर आपको जुरत था अगर आप भी नए farming से जोड़ना चाहते हैं और आपको अगर चूझे का तलास था तो मैं दोस्तों बोल सकता हूं कि अब आपका जो है चूजे का तलास खतम हो जाना चाहिए क्योंकि दोस्तों मैं आपको बहुत बढ़िया क्वालिटी का चूजा दूँगा और दूसरा benefit यह होगा दोस्तों कि अब मैं आपको home delivery भी करवाऊंगा अपने घर तक अगर आप इंडिया के किसी भी कोने पर हैं तो by train by bus या फिर मेरा जो गाड़ी है उससे भी मैं आपके घर तक अपना चूजा भेज सकता हूँ क्योंकि दोस्तों अभी मैंने इसको काफी भी बड़े अस्तर पर इस काम को start किया है आप देख सकते हैं यहाँ पर लाखों की capacity है दोस्तों अभी अंडे से चूजे हैच करने की तो दोस्तों अभी आपको अगर dugs के चूजे चाहिए ठांकी केंबल, इंडियर रनर, वाइट पैकिन किसी भी परकार के कोई भी ड़क्स के चूजे चाहिए आपको करकनाथ के आपको सोनाली के या फिर आपको double FG के किसी भी तरह के कोई भी देसी मुर्गी के चुजे चाहिए या फिर आपको ducks के chicks चाहिए, बतक के कोई भी variety चाहिए और एक number की quality चाहिए तो दोस्तों मैं आपको दूंगा बहुत ही अच्छे reasonable rate में आपके घर तक पहुंचा के तो दोस्तों मैंने जैसे पहले वीडियो में बताया था कि जनवरी का महिना और दिसंबर का महिना जो नए फार्मर्स होते हैं उनके लिए काफी tough होता है नए फार्मर उस काम को start ना करे लेकिन दोस्तों अगर आप नए फार्मर है और अगर farming से जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों आप के लिए फर्वरी और फर्वरी लास्ट और मार्च सबसे perfect समय होता है दोस्तों farming स्टार्ट करने का और ये जो आप अंडे देख रहे हैं दोस्तों ये हाला की जन्वरी में लग रहे हैं लेकिन इसके चूजे आपको फर्वरी के लास्ट तक ही आपके चूजे ये मिलेंगे आपको और ये सारे जो मसीने दोस्तों यहाँ पर आपका बतक का देशी मुर्गा का और कड़कना जितने भी वेराइटीस हैं जिसमें आप farming करना चाहते हैं और जितने भी farmers मेरे जुड़े हुए हैं उसी का अंडा यहाँ पर आएगा और उसी के अंडे का हैचिंगर की जो चूज कि अगर हम ठाकी केंबल या इंडियर रनर या फिर देशी मुर्गी का farming करते हैं बड़े इस्तर पे तो क्या अंडा कोन उठाएगा बहुत सारे मन में सवाल होता है कि अंडा बेश नहीं पाते हैं उससे बहुत दिक्कत होता है तो मेरे farmer और खुद हमको भी कभी ऐसा problem एक लाक अंडा हम मतलब मन्थिली का जो खाने का डक्स का वो बेचते हैं अपने market में प्लस देशी मुर्गी का अंडा का मेरे पास इतना demand है कि मैं market की पूरती को पूरा ही नहीं कर पाता हूँ और इसके बाद दोस्तों ये तो बात था ठंडा का लेकिन गर्मियों में खान का अंडे के demand थोड़े कम हो जाते हैं इसलिए मैं दोस्तों ये देखे setup करवाया हूँ hatchery का और इस setup में लाखों अंडे लगेंगे आपके और लाखों चूजे भी निकलेंगे और दोस्तों हम लोग को मिल के farming को आगे बढ़ाना है इसलिए मुझे आपका भी साथ चाहिए क क्योंकि दोस्तों अगर आप मेरे से जुड़ के farming करना चाहते हैं तो आप मुझे corporate किजिए मैं आपको corporate करूंगा corporate करने का बात इस तरह है कि दोस्तों अगर आप मेरे से चूजे लेते हैं तो जाहिर सी बात है मेरी responsibility होती है कि आपके farm को समालने की आपके farm को देख रेक करन production अच्छा होने के बाद आपका marketing भी मुझे देखना पड़ता है और marketing के साथ साथ मुझे जब आप marketing नहीं कर पाते हैं तो अंडे को उठा के hatchery में डालना भी होता है तो दोस्तों अगर यह जानकारी और यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को ला नमसकार